Hey guys, welcome back to my channel Deepika style और मैं हूं दीपिका। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope सब ठीक होंगे। तो आज जो मैं रेसिपी लेके आई हूँ वो है ये फलहारी नमकीन, falahari chivda जिसको बोलते हैं। खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, बहुत ही क्विक और इजीली इसको बनाया जा सकता है। तो चलिए फिर फटाफट से शुरू करते हैं और बनाते हैं इस फलहारी नमकीन को। तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा, I hope आपके लिए ये हेल्पफुल रहे।
अगर मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।
तो फलहारी नमकीन बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे आधा कटोरी पीनट ली है, मूंगफली ली है मैंने, और दो बड़े साइज़ के आलू लिए हैं। नेक्स्ट यहाँ पे मैं ये फलहारी नमक ले रही हूँ। नॉर्मल नमक भी आप ले सकते हैं, बट हम फलहारी बना रहे हैं तो फलहार का नमक लेना ज़रूरी है। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे आधा चम्मच काली मिर्च ली है और ये दो ग्रीन चिली ली हैं। क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें इन आलूओं का जो ऊपर का छिलका है उसको रिमूव कर देना है। तो साथ दोनों आलूओं को पहले मैं अच्छे से छील लेती हूँ। तो ये देखिए दोनों आलूओं को अच्छे से मैंने छील लिया है। अब हमें इन आलूओं को कद्दूकस करना है। तो बहुत ही बारीक हमें कद्दूकस नहीं करना है। तो मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए एक इसमें से कद्दूकस करेंगे, ये छल किसने की है ये, तो ये वाला हम यूज़ करेंगे, बड़ा वाला, इससे हम कद्दूकस करेंगे आलूओं को। तो यहाँ पे मैं एक प्लेट ले ले रही हूँ, तो इसमें मैं आपको कद्दूकस करके दिखाती हूँ। ज़्यादा बारीक करेंगे तो वो बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा खाने में, तो बड़े वाले होल से करेंगे तो कुछ इस तरीके से हमें कद्दूकस करना है। तो पहले मैं सारा कद्दूकस कर लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए दोनों आलूओं को मैंने अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। मोटा मोटा ही कद्दूकस करना है हमें, एकदम बारीक नहीं करना है। अब हमें इन्हें अच्छे से वॉश करना है। तो एक बाउल ले लेती हूँ पहले मैं, और इन सारे आलूओं को जो कद्दूकस किया है उसको डाल दूँगी और अच्छे तरीके से मैं इसको दो से तीन बार अच्छे से वॉश कर लूँगी। तो ये देखिए इसमें मैंने बाउल में निकाल लिया है। अब मैं इसमें पानी ऐड कर दूँगी और अच्छे से दो से तीन बार मैं इसको वॉश कर लूँगी और एक छलनी में छान लूँगी।
तो ये देखिए दो से तीन बार अच्छे से वॉश करने के बाद मैंने एक इसको छलनी में रख दिया है ताकि जो भी पानी हो इसका एक्स्ट्रा वो भी रिमूव हो जाए। बट फिर भी इसका जो भी पानी होगा एक्स्ट्रा वो रिमूव नहीं हो सकता है। तो इसको हमें क्या करना है, हाथों की मदद से प्रेस करते हुए सारा पानी निकालना है। मैं आपको दिखाती हूँ कि कैसे करना है। ये देखिए आलूओं को जो कद्दूकस किया है उसको अच्छे से हाथ में लेना है और फिर इसको अच्छे से प्रेस करते हुए पूरा पानी इसका रिमूव करना है। ये देखिए ऐसे करना है और अच्छे से फैलाते हुए एक अलग प्लेट में रख लेना है। तो ये देखिए सारा पानी अच्छे से मैंने निकाल लिया था। ये देखिए बिल्कुल भी इसमें पानी नहीं है। तो ये देखिए एक्स्ट्रा जो पानी है वो इसमें आ चुका है। अब हमें इसको फ्राई करना है जो कद्दूकस किए हैं आलू, तो इनको हमें अच्छे से डीप फ्राई करना है। तो गैस पर मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है और गैस की फ्लेम को मीडियम रखा है और इसमें मैं ऑयल डालूँगी, रिफाइंड ऑयल। तो ऑयल हमें इतना डालना है कि अच्छे से ये डीप फ्राई हो जाए और ऑयल को हम अच्छे से गर्म कर लेते हैं। तो ऑयल गर्म हो चुका है। ये देखिए मैंने एक डाल के देखा है टेस्ट करने के लिए कि गर्म हुआ है कि नहीं। तो अब हम बाकी के आलू भी डाल देते हैं। तो हम आधा आधा करके डालेंगे, एक साथ पूरा आलू नहीं डालेंगे। तो पहले आधा डालते हैं और उसको अच्छे से डीप फ्राई करते हैं। तो ये देखिए सारे आलू अच्छे से डीप फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। टिश्यू पेपर के ऊपर निकालिएगा क्योंकि जो भी इसमें ऑयल होगा वो टिश्यू पेपर में आ जाएगा। तो सारा हम निकाल लेते हैं पहले। तो अगेन उसी कढ़ाई में जो आलू हमारा बचा था उसको डाल देंगे और अच्छे से फ्राई करेंगे। तो आलूओं को हम अच्छे से फ्राई कर लेते हैं और फिर से उसी प्लेट में हम निकाल लेते हैं टिश्यू पेपर के ऊपर। तो आलूओं को मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया है। अब अगेन उसी कढ़ाई में मैंने जो यहाँ पे आधा कटोरी पीनट ली थी, मूंगफली, उनको हमें अच्छे से फ्राई करना है। तो इनको हम पहले फ्राई कर लेते हैं। तो ये देखिए आधा ये फ्राई हो चुकी हैं। अब मैंने यहाँ पे जो ग्रीन चिली ली थी उसको भी हम फ्राई कर देंगे ताकि टेस्ट बहुत अच्छा आए। तो ये देखिए दोनों चीज़ें अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं। अब हम इसको एक बाउल में निकाल लेते हैं।
तो ये देखिए फलारी नमकीन बनाने के लिए सारी चीज़ें हमारी तैयार हैं। ये आलूओं को जो फ्राई किया था और यहाँ पे जो मिर्च थी उनको भी फ्राई करके लिया था। नेक्स्ट यहाँ पे ये काली मिर्च पाउडर है। नेक्स्ट यहाँ पे ये फलारी नमक है। नेक्स्ट यहाँ पे जो मूंगफली ली थी उनको मैंने थोड़ा थोड़ा सा आधी मूंगफली को मैंने कूट लिया है और आधी मूंगफली को मैंने ऐसे ही रखा है, आधा छिलका निकाल दिया है और आधा ऐसे ही रखा है। तो अब सबसे पहले मैं इसमें आलू में मूंगफली ऐड करूँगी, देन उसके बाद मैं इसमें हरी मिर्च ऐड कर दूँगी और काली मिर्च और जो नमक है उसको भी हम अच्छे से ऐड कर देंगे। तो नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं और काली मिर्च भी हम ऐड कर देंगे। तो काली मिर्च भी आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं कि आपको कितना तीखा खाना पसंद है। अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से एक स्पून की मदद से मिक्स कर देंगे। तो देखा आपने कितना इजी है ये फलहारी नमकीन बनाना। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। ऐसा नहीं है कि आप इसको नवरात्रि में या किसी फास्ट में ही बना के खाएं, आप कभी भी इसको बना के खा सकते हैं। बहुत अच्छा स्नैक्स है ये। तो ये देखिए फलारी नमकीन हमारा बनके तैयार है। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और मुझे ज़रूर बताएं कमेंट बॉक्स में कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो ये देखिए फलारी नमकीन मैंने एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है सर्व करने के लिए। देखने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रहा है और खाने में तो और ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो मत भूलिएगा और बेल आइकन को दबाना भी मत भूलिएगा। I hope आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रही हो। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ या अदर कोई एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।